Instagram Marketing में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में यूजिंग हैशटैग कि आप हैशटैग कैसे यूज़ कर सकते हो और हैशटैग यूज़ करने का फ़ायदा क्या है। तो सिंपली पहले हम जो हम अकाउंट फॉलो कर रहे हैं वहाँ जाकर एक बार देखते हैं कि क्या ये लोग जो काफ़ी पॉपुलर हैं, क्या ये हैशटैग यूज़ कर रहे हैं। Let's see, इनकी कुछ एक पोस्ट देखते हैं। Let's see, hashtag debt free community, hashtag wealth building, hashtag focus focused not finished. यहाँ पर जाकर देखते हैं, हैशटैग सेम वही हैशटैग है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। Let's see, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर भी वही सेम Hashtags हैं। इस प्रोफाइल में जाकर देखते हैं, let's see, हम्म हम्म यहाँ पर भी नहीं है। Okay, hashtag let's go, hashtag repost है, यस, ओके। यहाँ पर हम एक चीज़ देखने वाले हैं, व्यू कमेंट। जी, यहाँ देखिए आपको एक चीज़ दिखाई देगी। ये पोस्ट है मिस्टर एंथनी ओ नील की, ये पोस्ट है एंथनी ओ नील, राइट। और पोस्ट में कोई भी हैशटैग नहीं है, बट जब आप कमेंट्स में जाते हैं तो आपको कमेंट्स में थोड़ा सा नीचे आने के बाद यहाँ पर ये वेट, ये देखिए, ये हैशटैग दिखाई देते हैं। ये देखिए, debt snowball, frugal, debt free living, debt free journey, personal finance, financial peace, debt is dumb, Dave Ramsey, debt free community, frugal living, minimalist, minimalist lifestyle, intentional living. अब दो चीज़ें हैं। पहली चीज़, इतने सारे हैशटैग यूज़ करने का फ़ायदा क्या है। दूसरी चीज़, ये हैशटैग कैप्शन में क्यों नहीं लिखे और कमेंट में क्यों लिखे हैं। तो पहली चीज़ तो ये है कि जैसे आप इंस्टाग्राम पे लोगों को फॉलो करते हो, सिमिलरली आप हैशटैग को भी फॉलो कर सकते हो। लोग हैशटैग को फॉलो करते हैं, जैसे हैशटैग हेल्थ। तो जब हम हैशटैग हेल्थ पे क्लिक करते हैं, हम इसको फॉलो कर सकते हैं। अब जब हम किसी हैशटैग को फॉलो करते हैं, इमीडिएटली होता क्या है कि इस हैशटैग से रिलेटेड जो पोस्ट हैं वो हमें दिखना शुरू हो जाती है, राइट। वो हो सकता है जिन यूज़र्स को हम फॉलो नहीं करते हैं उनकी भी हो, बट वो हमें सिर्फ इसलिए दिखना शुरू हो जाएंगी क्योंकि हमने हैशटैग हेल्थ चूज़ किया है, राइट। तो बहुत सारे लोग हैं जो डिफरेंट डिफरेंट हैशटैग फॉलो करते हैं। पॉइंट ये है कि जब आप यहाँ जाएंगे, ये तो चलिए स्टोरी है, यस, जब आप एंथनी ओ नील की ये जो पोस्ट है इसमें जाएंगे और इस पोस्ट में ये जो 155 कमेंट में ये वाले जो हैशटैग हैं, अब सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जितने भी लोग इसमें से इन हैशटैग को फॉलो करते हैं उनको ये पोस्ट दिखने वाली है। तो इतने सारे हैशटैग यूज़ करने का फ़ायदा ये है कि आपको इतनी सारी विजिबिलिटी मिल गई, which means कि अगर एक हैशटैग जैसे यही है death snowball, right, death snowball, इसको कितने लोग फॉलो करते हैं, let's see, death snowball search करते हैं एक बार, हैशटैग पॉपुलैरिटी देखते हैं इसकी, death snowball, death snowball एक लाख चौहत्तर हज़ार पोस्ट, तो ये एक पॉपुलर हैशटैग है, राइट। तो इसी तरीके से जब इतने सारे हैशटैग जब ये यूज़ कर रहे हैं तो होगा क्या, इनको बहुत सारी विजिबिलिटी मिल रही है, राइट। तो एक तो ये हो गया विजिबिलिटी के लिए। दूसरा क्वेश्चन है, ये तीन जो डॉट हैं इसका क्या मतलब है, ये चार जो डॉट आप देख रहे हैं, एक एक चीज़ मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो ये जो रिकमेंडेड है, एक्चुअल में ये गलत तरीके से किया है, ये रिकमेंड किया जाता है जब आप इसको अपनी कैप्शन में लिखते हैं, ये आपको तब लगानी होती है चार डॉट, तो जिससे क्या होता है कि यहाँ पर ये मोर का ऑप्शन आ जाता है और आपके कैप्शन में इतने सारे हैशटैग नहीं दिखते हैं, क्योंकि अगर इन्होंने कैप्शन में लिखे होते तो कैप्शन दिखने में बड़ा गंदा लगता। इसलिए बहुत ही स्मार्ट तरीका है कि आप कैप्शन में ना लिखने की बजाय कमेंट्स में मेंशन कर दो, और कमेंट्स में मेंशन करने से आपकी पोस्ट इन हैशटैग के साथ लिंक हो जाएगी, विजिबल हो जाएगी, राइट। तो ये होगी नंबर वन। नंबर टू, जो इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो हम ये जानेंगे कि ये हैशटैग आप कैसे डिटरमाइन करते हैं, एक चीज़ ये है। एंड वेट अ मिनट, कि क्या इनकी कोई लिमिट है। तो इंस्टाग्राम पे जो लिमिट है हैशटैग की वो तीस हैशटैग तक है, नंबर वन। एंड कैसे आप डिटरमाइन करें, तो पहला तरीका तो यही है कि आप अपने जिन लोगों को आप फॉलो करते हैं, जो यूज़र अकाउंट आप फॉलो कर रहे हैं, जो आपकी नीश में टॉप लोग हैं, आप सिंपली उनकी पोस्ट को देखेंगे, आपको पता चल जाएंगे किस तरह के हैशटैग पॉपुलर हैं, राइट। अगर आप इसके अलावा भी जानना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इनमें से कोई भी हैशटैग अपने इंडस्ट्री का एक हैशटैग उठाना और आपको एक वेबसाइट पर जाना है। वेबसाइट का नाम है for display purposes, for display purposes only, display purposes dot com. तो साइट का नाम है डिस्प्ले पर्पजेज डॉट कॉम। यहाँ पर आप टाइप करेंगे हैशटैग finance. जब एंटर करेंगे तो ये फाइनेंस से रिलेटेड जितने भी हैशटैग हैं वो आपको पॉपुलर दिखने लगेंगे। यहाँ पर आप ये भी देख सकते हैं कि कौन सा हैशटैग कितना पॉपुलर है, राइट। ये आपको लेफ़्ट में ये दे, दे रखा है कि रेलेवेंस कितनी है, पॉपुलैरिटी कितनी है। अब आप 30 हैशटैग तक कॉपी करना चाहते हैं तो बहुत सिंपल तरीका है। आपको क्या करना है, यहाँ पर सेलेक्ट करना है आप कितने हैशटैग देखना चाहते हैं, और जैसे ही आप कॉपी मोड में जाएंगे, ये देखिए यहाँ पर इमीडिएटली ये 5 डॉट आ गई और आप इसको कॉपी कर सकते हैं। ये देखिए कॉपी किया हमने, और कॉपी करने के बाद सिंपली यहाँ मान लेते हैं हम कमेंट में इसको पेस्ट कर देंगे। अब पेस्ट करते ही होगा क्या कि अब जितने भी लोग ये हैशटैग फॉलो कर रहे हैं उनको विजिबिलिटी या उनकी टाइमलाइन पर ये पोस्ट दिखना शुरू हो जाएगी। तो ये एक तरीका है। अभी हम इसको डिलीट कर देते हैं, ये आपको दिखाने के लिए था। तो हैशटैग कौन सा यूज़ करना है, आपको सिंपली अपने जो आप टॉप अकाउंट फॉलो कर रहे हैं यहाँ आएंगे जो हमने शुरू में किए थे, और जो भी आप टॉप अकाउंट फॉलो कर रहे हैं वहाँ पर जाना है, उनके अकाउंट में उनकी पोस्ट को देखना है। उनकी पोस्ट को देखने के बाद कई बार आप कमेंट देखेंगे तो आपको कमेंट में भी हैशटैग मिल जाएंगे, जैसे यहाँ पर कमेंट में नहीं है, यहाँ पर कैप्शन में है, तो कमेंट में आप देख सकते हैं। Let's say आपको सबसे पॉपुलर पर्सन दिखाते हैं डेव रैमसे 2.2 मिलियन, तो ये देखिए ये इनकी पोस्ट है, hashtag debt free community, and यहाँ पर हैशटैग नहीं है। थोड़ा सा पुरानी पोस्ट देखते हैं इनकी तो और ज़्यादा बेटर क्लियर होगा। इसी पोस्ट को देखते हैं। Great job, hashtag repost, hashtag Dave Ramsey made it me do it, hashtag debt free, hashtag debt free community. तो आप देख रहे हैं कितने सारे इसमें हैशटैग लगे हुए हैं, और इसके बाद भी कई बार आपको दिख जाएगा कि पर्सन ने, चलिए यहाँ पर नहीं है, जैसे हमने वहाँ देखे थे कमेंट सेक्शन में हैशटैग का यूज़ किया होगा। तो नंबर वन, हैशटैग कौन सा यूज़ करना है, आप अपनी नीश के जो टॉप इन्फ्लुएंसर हैं उनको देखिए वो कौन सा यूज़ कर रहे हैं। आपको एक हैशटैग पता चल गया। नंबर टू, आप बाकी हैशटैग यहाँ इस साइट पर ढूंढ सकते हैं, display purposes dot com. Number three, hashtag को अगर आप कमेंट में यूज़ करते हैं, अगर आप 30 हैशटैग यूज़ करने वाले हैं तो राइट तरीका है आप कमेंट में जाइए, कमेंट में जाकर इसको कमेंट में लिखिए। उससे होगा कि आपकी पोस्ट दिखने में भी बेकार नहीं लगेगी और जो विजिबिलिटी आप ग्रैब करना चाहते हो विजिबिलिटी भी आपको मिल जाएगी। All right.